नमस्कार देवियों और सज्जनों, स्वागत है आपका एक बार फिर से नई वीडियो में। मुझे पता है ये किसी एक यूट्यूबर हैं, बैटल किंग, वो गेमिंग करते हैं, तो उनकी एक कॉपी है, उनकी लाइन की कॉपी की है मतलब मैंने। अब ये पहले ही मैं बता दे रहा हूँ क्योंकि यार वो अच्छा बोलते हैं इसलिए मुझे अच्छा लगा, इसलिए मैंने एक बार अपनी वीडियो में उनको यूज़ मतलब वो स्टाइल कॉपी करने की कोशिश की। खैर वो उनका स्टाइल है, मैं कॉपी नहीं कर पाया उनके। अब ये बता इसलिए भी दिया ताकि लोग नीचे कमेंट में ये ना करने लग जाए, ओबे तू कॉपी करता है, ये किसी और का है। तो भाई मुझे पता है कॉपी की है मैंने, तो पहले ही बता के अपना सेव चलते हैं यार। खैर इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं dark Season 3 की, जो अभी फ़िलहाल उसका एक डेट अनाउंसमेंट के नाम से एक वीडियो रिलीज़ हुआ है। वैसे मैं बहुत कम होता है कि किसी मूवी या किसी वेब सीरीज़ का ट्रेलर आता है तो उसके ऊपर हम बात करते हैं। जब तक इम्पोर्टेंट मुझे नहीं लगता, जब तक मुझे नहीं लगता इसके अंदर बहुत ज़्यादा नेसेसरी चीज़ आ गई है कि भाई अब इसके ऊपर तो बात करनी बनती है, तो उसके ऊपर मैं बात करता हूँ। और ऐसा ही Dark Season 3 में है। ये जो सीज़न आ रहा है इसका थर्ड, इसके पहले जो दो सीज़न आ चुके हैं उससे इतना ज़्यादा मैं कनेक्ट हूँ कि मतलब उनके सब करेक्टर के नाम मुझे याद हो गए, तो मैं अपने आप को रोक नहीं पाया यार ये वीडियो बनाने में कि भी लोग, बहुत सारे लोग इस सीज़न के जो थर्ड, मतलब कि इस वेब सीरीज़ की इसके थर्ड सीज़न के वेट कर रहे होंगे, तो मैं अपनी उत्सुकता को रोक नहीं पाया कि यार एटलीस्ट शायद अब ये जो सीज़न थर्ड आ रहा है तो इसमें हमारे सारे सवालों के जवाब इसके अंदर हमें मिल जाएंगे। और ये पहली ऐसी एक वेब सीरीज है जिसमें मैं दिल से चाहता हूं कि इसके अंदर सब कुछ पहले जैसा हो जाए। मतलब इसने दिमाग का ऐसा दही कर दिया है, दही कर दिया है का मतलब ये नहीं है कि वेब सीरीज बहुत खराब है यार। वेब सीरीज इतनी खराब होती तो इसका सीजन के, इसका ट्रेलर के ऊपर मैं वीडियो क्यों बना रहता हूँ। बहुत ज़्यादा मुझे पसंद है, एक मास्टरपीस जिसे कह सकते हैं, वो वाली एक वेब सीरीज है ये। जो ये छोटी सी एक वीडियो रिलीज की गई है, इसमें कुछ एक नए करैक्टर को भी हमें देखने को मिले हैं। नो डाउट इसके फर्स्ट सीजन से लेके इसका सेकंड सीजन, इसमें इसकी सिनेमेटोग्राफी या इसकी स्टोरी, इसके करेक्टर डेवलपमेंट सब कुछ लाजवाब रहा है। जर्मन लैंग्वेज में होने के बावजूद भी ये वेब सीरीज हमें अपनी तरफ आकर्षित करती है। अब रीज़न यही है कि इसमें इतनी स्ट्रॉन्ग स्टोरी बेस है या फिर इसकी इतनी स्ट्रॉन्ग सिनेमेटोग्राफी है और इतनी स्ट्रॉन्ग कहानी, इतनी ज़बरदस्त चीज़, मतलब कि आप देखे बिना रह नहीं पाओगे। अब उम्मीद तो यही है कि जोनस जो है इस लास्ट साइकिल को वो ब्रेक कर पाएगा, वापस नॉर्मल कर पाएगा। और इसके बाद उम्मीद तो यही की जाती है कि इस सीज़न थर्ड के बाद कोई सीज़न फोर्थ ना लेके आए, क्योंकि बहुत लंबी हो जाती है एक वेब सीरीज़। इसके 18 एपिसोड तो ऑलरेडी आ चुके हैं, दोनों सीज़न को मिला दें पहले और सेकंड को, तो अब इसका फोर्थ सीज़न लाकर इसको और लंबा खींचा ना जाए, क्योंकि एक कहानी जो होती है ना उसको एक बहुत प्यार से उसे ख़त्म कर दें तो बहुत अच्छा भी लगता है, ज़्यादा लंबी कर दें तो वो एक बोरियत सी लगने लग जाती है।
अब ये नहीं कह रहा हूँ कि फर्स्ट सेकंड इसके सीजन कोई बोरियत है, नहीं, वो तो बहुत ज़बरदस्त है और उम्मीद कर रहा हूँ इसका सेकंड थर्ड सीजन जो है वो बहुत लाजवाब निकले। बहुत सारे सवालों जो रह गए हैं उन सब के सवालों के जवाब इस सीजन थर्ड में हमें मिल जाएंगे। वैसे जब ये वीडियो खत्म होती है तो इसके लास्ट में लिखा भी आता है कि the end of the last cycle, ऐसा लिखा भी आता है, तो उम्मीद तो यही है कि यही इसकी last Season होगी। सत्ताईस जून को ये रिलीज होने वाली है वेब सीरीज। जिसने अभी तक इसके पहले वाले दो सीजन नहीं देखे हैं तो मैं उनको यही कहूंगा कि जाकर इसकी जल्दी से इसके दोनों सीजन देख लो, क्योंकि यार ये वेब सीरीज डिजर्व करती है वो चीज़। अब साथ में एक बात तो मैं जरूर बोलना चाहूंगा कि भारत की जो नेटफ्लिक्स इंडिया है, मतलब कि यहाँ की जो नेटफ्लिक्स इंडिया है, उसको पता नहीं क्या ऐसा हो जाता है कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ कचरा देखने को मिलता है। पता नहीं यहाँ की जो नेटफ्लिक्स इंडिया वो ध्यान क्यों नहीं देती कि अच्छे कंटेंट पे ध्यान दिया जाए, क्यों बकवास चीज़ों को, क्यों बकवास कचरे को अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे उतारा जाता है, ये चीज़ मुझे समझ नहीं आ रही। जैसे बाहर के देशों में नेटफ्लिक्स बहुत अच्छे से काम कर रहा है, क्यों भारत में आके उसकी मतलब उसके कदम जो है वो डगमगा जाते हैं। बस एक ये थोड़ी बहुत बातें थी जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता था। उम्मीद है आप लोग भी इस सीज़न के लिए वेट कर रहे होंगे। मैं तो बहुत बेसब्री से इसका वेट कर रहा हूं, और अगर आप तक मेरी आवाज़ जा रही है तो आप भी इस सीज़न का वेट कर रहे थे तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के बताना कि आपको कितना इसका इंतजार था। खैर मुझे तो बहुत ज़्यादा था, इसलिए तो इसकी वीडियो बना डाली मैंने इसके ऊपर। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।